इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाता हूँ कि if else if का code कैसे लिखा जाता है अब यहाँ पर आप पहले एक variable declare कर दीजिए where a और a की कोई value दे दीजिए जैसे कि मान लीजिए 0 अब if लिखने के लिए if bracket open close a double is equal to 0 और curly brackets open close तो देखिए code ऐसे लिखा जाता है इसका मतलब हुआ अगर a की value 0 है तो इसमें आप जो code लिखेंगे वो code educator हो जाएंगे कई programming language में ये single is equal to लिखा जाता है लेकिन javascript में double लिखा जाता है single लिखने का मतलब होता है कि a में आप 0 की value assign कर रहे हैं और double is equal to लिखने का मतलब होता है कि आप चेक कर रहे हैं कि a की value 0 है की नहीं अब आप यहां पर कोई भी statement दे सकते हैं जैसे की document.write अब आप यह सेंटेंस डिस्पले हो जाए कि a is 0 अब इसको सेव करके इसको हम run करके देखते हैं तो देखिए a is 0 अब हम एक से ज्यादा if देना हो तो कैसे दिया जाता है इसका पूरा copy कर लिजिए copy करके यहां पर paste कर दीजिए और एक से ज्यादा if हो तो उसको else if एक से greater than 0 अब इसको run करके देखते हैं तो a is 0 तो a की value change करिए 0 की जगा आप मान लिजे 5 अब रग रते हैं save और run करिए तो देखिए a is greater than 0 तो यह checking कराने के लिए होता है if कि जो condition match करेगी वो run हो जाएगा अगर a 0 है तो पहला यह run करेगा a की value 0 से ज्यादा है तो यह run करेगा पहले यह checking करता है अगर यह सही हो गया तो फिर यह सारे else if को ignore करके सबसे end में आ जाता है और एक और होता है else एल्स में क्या होता है कि अगर कोई भी condition match ना करे उपर की तो फिर वो else condition माने जाती है तो आप क्या करिए इसको copy कर लिजे और यहां पर paste कर दीजे तो देखे condition क्या हो सकती है a की value यह तो 0 हो सकती है यह 0 से उपर हो सकती है यह 0 से नीचे है तो अगर 0 है तो यह statement run करेगा a की value 0 से जादा है तो यह करेगा और else यानिकि इन दोने के लावर less तो यहां पर लिखेंगे a is less than 0 save करिए अब मान दीजेए इसको आप plus 5 की जगा minus 5 दे दीजेए save करके इसको run करके देखते है a is less than 0 इसको 0 करके देखते हैं इसको run करके देखिए तो a is 0 अब क्याए कि हमें बार बार यहां पर change करना पड़ रहा है क्यों नहीं हमें काम करें यहां पर यूजर को ही अलाव कर देगी यूजर को टाइब करके चेक करें तो उसके लिए करिए प्रॉम्ट प्रॉम्ट और एक मैसेज देजिए एंटर नमबर अब क्या होगा कि जो भी यूजर एक वैल्यू देगा वह इस कंडिशन के साफ से चेक होगी इसको सेव करिए रन करके देखिए यह पुछ़़ा है एंटर नमबर जैसे मैं लिजिए मैं 5 देता हूं तो A is greater than 0 फिसे रिफ्रेस करिए मैं लिजिए मैं 0 देता हूं तो A is 0 फिसे रिफ्रेस करिए मैं मैं मैनस 5 देता हूं तो A is less than 0 तो इस तरीके से आपके तीनों कंडिशन मैच होती है तो एक चीज़ का दिहान रखेगा ऐल सिफ में स्पेस बार होना जुरूरी है इसको अगर आपने जोड दिया तो यह कोट काम नहीं करेगा इसलिए बी लेंग्विज में यह दोनों एक ही सब्द होते हैं तो इस तरीके से आप if, else if और else यूज़ कर सकते हैं धन्यवाद